Malaysia भारत से खरीदेगा चावल। जी हां, दरअसल मलेशिया के कृषि एवं खाद्य सुरक्षा मंत्री ने कहा है कि उन्होंने भारत से पाँच लाख टन सफ़ेद चावल की अतिरिक्त मात्रा का कोटा आवंटित करने का आग्रह किया है। आपको बता दें कि भारत से इस चावल के व्यापारिक निर्यात पर प्रतिबंध लगा हुआ है, मगर सरकारी तौर पर इसका निर्यात हो सकता है। भारत सरकार मलेशिया के लिए एक लाख सत्तर हजार टन चावल का विशेष निर्यात कोटा पहले ही आवंटित कर चुकी है। भारत के विदेश मंत्री अभी मलेशिया के दौरे पर है। वहां उन्होंने प्रधानमंत्री से मुलाकात की और कुछ अन्य मंत्रियों के साथ भी उनकी मीटिंग हुई। गौरतलब है कि दोनों देशों के बीच खास दोस्ती के प्रतीक के रूप में भारत सरकार ने मलेशिया के लिए 18 अक्टूबर 2023 को एक लाख सत्तर हजार टन गैर बासमती सफ़ेद चावल का विशेष निर्यात कोटा आवंटित करने के लिए भारत सरकार से आग्रह कर चुका है। कृषि एवं खाद्य सुरक्षा मंत्री के अनुसार मलेशिया भारत के साथ बेहद दोस्ताना द्विपक्षीय संबंध बनाए हुए है। दोनों देश कृषि एवं खाद्य सुरक्षा के क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग बढ़ा सकते हैं, क्योंकि इसकी भरपूर गुंजाइश है। जनवरी से नवंबर 2023 के 11 महीनों के दौरान दोनों देशों के बीच 19.42 अरब रिंगिट मूल्य के कृषि एवं खाद्य उत्पादों का कारोबार हुआ है। Bureau report, Market Times TV.